Drishti IAS के डेली करंट न्यूज़ प्रोग्राम में आपका स्वागत है। डेली करंट न्यूज़ में चर्चा का विषय है कोविड वैक्सीन से हार्ट अटैक। हाल ही में ब्रिटेन की फार्मा कंपनी एस्ट्राजेनेका ने स्वीकार किया कि उनकी Covid-19 के लिए बनाई गई वैक्सीन Covishield से टीटीएस नामक बीमारी का दुर्लभ खतरा हो सकता है। गौरतलब है कि एस्ट्राजेनेका ने गैर प्रतिकृति एडेनोवायरस वेक्टर आधारित टीके का निर्माण किया था। वहीं भारत में Serum Institute of India ने Covishield वैक्सीन का उत्पादन किया, लेकिन इस कंपनी ने वैक्सीन निर्माण में एमआरएनए प्लेटफॉर्म का उपयोग नहीं किया था। Serum Institute of India ने वायरल वेक्टर प्लेटफॉर्म का उपयोग करके Covishield वैक्सीन तैयार किया था। अब जान लेते हैं कि क्या है TTS syndrome. TTS thrombosis thrombocytopenia syndrome का संक्षिप्त रूप है। इसे विश्व स्वास्थ्य संगठन ने विशिष्ट Covid-19 टीकों से जुड़ी एक दुर्लभ लेकिन गंभीर प्रतिकूल घटना के रूप में मान्यता दी है। थ्रोम्बोसिस के कारण शरीर की नसों अथवा रक्त वाहिनियों में खून का थक्का जम जाता है। इसकी वजह से शरीर में सही तरीके से रक्त का परिवहन नहीं हो पाता। कभी-कभी यह थक्का हृदय के किसी भाग में भी बन जाते हैं, जिसके कारण हृदय को रक्त पंप करने में समस्या आती है, जिससे हृदयाघात या हार्ट अटैक का खतरा उत्पन्न हो सकता है। हालांकि यह एक दुर्लभ स्थिति है, आमतौर पर ऐसा नहीं होता। कोविड महामारी से सुरक्षा के लिए भारत में दो टीकों को मान्यता प्रदान की गई थी। Serum Institute of India द्वारा निर्मित वैक्सीन Covishield और Bharat Biotech द्वारा निर्मित वैक्सीन Covaxin. बता दें कि वर्ष 2023 में विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी WHO ने अपनी रिपोर्ट में कहा था कि टीटीएस उन व्यक्तियों में टीकाकरण के बाद एक नई प्रतिकूल घटना के रूप में उभरा, जिन्हें Covid-19 गैर प्रतिकृति एडेनोवायरस वेक्टर आधारित टीके लगाए गए थे। आइए नोट कर लेते हैं अभ्यास प्रश्न। Covishield के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, Covid-19 के लिए एस्ट्राजेनेका द्वारा बनाई गई वैक्सीन Covishield से टीटीएस नामक बीमारी का दुर्लभ खतरा है। दो, एस्ट्राजेनेका ने गैर प्रतिकृति एडेनोवायरस वेक्टर आधारित टीके का निर्माण किया था। उपर्युक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। इसका उत्तर हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर भेजिएगा। अगले सेशन में किसी नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।